असलाओं आलेकुम दोस्तों ये कहानी डॉक्टर कर्ड रिचर्ड की है जो 1950s के दौर के Harvard University के प्रोफेसर थे और बहुत बड़े-बड़े एक्सपरिमेंट किये थे जिनमें से एक ये लाइफ चेंजिंग एक्सपरिमेंट था जिसे वो कहते थे होप एक्सपरिमेंट इसमें इन्होंने एक चुए को पानी के भरेवे जार में डाल दिया वो चूहा लगबग 15 मिर्ट तक तैरने की कोशिश करता रहा 15 मिर्ट के बाद वो ठक हार कर उसमें कोशिश करना छोड़ दिया और डूबने लगा जब वो डूब रहा था तो प्रोफेसर ने उसे भार निकाला भार निकाल के रख दिया और कुछ दिर आराम करने दिया उसे खाना खिलाया उसके कुछ एक दो घंटे बाद फिर से पानी के भरेवे जार में डाल दिया इस बार आपको क्या लगता है वो चूहा कितनी दिर तक तैरता रहेगा 15 मिर्ट 20 मिर्ट 25 मिर्ट ये 5 मिर्ट आप नहीं मानेंगे वो चूहा लग भग 60 घंटे तक तैरने की कुछिश करता रहा है रीजन जानते हैं रीजन ये था दोस्तों कि इस बार उस चूहे को यकीन हो गया था वो प्रोफेसर एक नई बार तो उससे निकाले गई बार So friends, मुझे इस चोटी सी स्टोरी से एक लेसन मिला कि हम इनसान चूहे जितना भी नहीं समझते क्योंकि अल्ला ताला हमें हर बार हर तकलीफ हर पसीबतों से निकालता है फिर भी हम उस पर यकीन रखने के बदले इस इनसानों पर यकीन रखना जादा बेतर समझते नेकिन क्या हम अल्ला को नहीं समझ सकते कि वो कहीं न कहीं हमें तकलीफ हर उससे निकालता है बचाता है So friends, इस स्टोरी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इससे अपने friends के साथ शेयर करना मत भोलिएगा और लाजमे, thanks for watching और खुद हाफिज